हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम tuple के function और methods को समझेंगे। इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको tuple tuple को कैसे क्रिएट करते हैं और tuple के ऑपरेशंस बताए थे। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो राइट साइड में आई बटन पर क्लिक करके ज़रूर से देख लीजिए। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला function है len function. Len function से हम tuple की लेंथ फाइंड कर सकते हैं, मतलब tuple में टोटल कितने एलिमेंट्स हैं। तो जैसे मेरे पास एक tuple है टी जिसमें एलिमेंट्स हैं वन, टू एंड थ्री। फिर मैंने प्रिंट स्टेटमेंट में लिखा len टी और प्रोग्राम को रन किया। तो देखिए आउटपुट में थ्री आ रहा है क्योंकि tuple में टोटल थ्री एलिमेंट्स हैं। अब हमारा नेक्स्ट function है tuple function. Tuple function में हमें सीक्वेंस पास करना होता है और रिटर्न में हमें tuple मिलता है। तो जैसे प्रिंट स्टेटमेंट में मैंने लिखा tuple राउंड ब्रैकेट्स में डबल इन्वर्टेड कॉमास में हेलो और फिर प्रोग्राम को रन किया। तो देखिए आउटपुट में हमारे हेलो स्ट्रिंग का tuple बन गया है और एलिमेंट्स हैं एच ई एल एल और ओ। अब हमारा नेक्स्ट method है index. Index method से हम किसी भी एलिमेंट का index फाइंड कर सकते हैं। तो मैंने प्रिंट स्टेटमेंट में लिखा टी डॉट index थ्री और प्रोग्राम को रन किया। तो देखिए आउटपुट में टू आ रहा है क्योंकि थ्री का index है टू। अब हमारा नेक्स्ट method है count. Count method हमें एलिमेंट का count रिटर्न करता है। जैसे प्रिंट स्टेटमेंट में लिखा टी डॉट count थ्री और प्रोग्राम को रन किया। तो देखिए आउटपुट में वन आ रहा है क्योंकि tuple में हमारा थ्री सिर्फ एक बार ही है। अब अगर मैं थ्री एक बार और लिख देता हूँ और अब प्रोग्राम रन करता हूँ तो देखिए आउटपुट में टू आ रहा है। अब हमारा नेक्स्ट method है sorted. Sorted method से हम अपने tuple के एलिमेंट्स को सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने tuple कोई जैसे मैंने tuple में कोई रैंडम वैल्यूज एंटर कर दी और प्रिंट स्टेटमेंट में लिखा sorted राउंड ब्रैकेट्स में टी और प्रोग्राम को रन किया। तो देखिए हमारा tuple सॉर्ट हो गया है और आउटपुट में zero one two three five आ रहा है। अब हमारा नेक्स्ट method है max, min और sum. Max से हम मैक्सिमम वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, मिनिमम से हम मिनिमम वैल्यू फाइंड कर सकते हैं और sum से हम एलिमेंट का टोटल sum फाइंड कर सकते हैं। तो जैसे tuple के एलिमेंट्स हैं वन, टू एंड थ्री, फिर मैंने प्रिंट स्टेटमेंट में लिखा max टी और प्रोग्राम को रन किया। तो देखिए आउटपुट में थ्री आ रहा है, फिर min टी, तो देखिए आउटपुट में वन आ रहा है, फिर sum टी, तो देखिए हमारे एलिमेंट का sum सिक्स आ रहा है।
तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको tuple के functions और methods समझ आ गए होंगे। अगर अब भी आपके मन में कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल या कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।